नमस्ते मेरे प्यारे बच्चों। देखिए, आज हम स्वर और व्यंजन में चार लाइन को पढ़ेंगे, ठीक है बच्चों? सब भूल गए हैं तो इसलिए मैं फिर से आप लोगों को बताना चाहती हूँ। स्वर और व्यंजन ज़रूर मालूम होना चाहिए, तब तो आप लोग क्या करना है, क्या करना पड़ जाएँगे, पढ़ना लिखना आ जाएगी, नहीं तो कुछ भी नहीं कर सकते हैं। इसलिए क्या करना है, स्वर आ से अह को अच्छे से पढ़ना है और व्यंजन आठ लाइन को ज़रूर आप लोगों को मालूम होना चाहिए। इसलिए फिर से हम उसको पढ़ पढ़ने पढ़ेंगे, ठीक है बच्चों। अभी स्वर देखेंगे। स्वर में आप लोगों को आगे से पीछे भी मालूम होना चाहिए, पीछे से आगे भी मालूम होना चाहिए, ठीक है बच्चों। इसलिए फिर से आप लोगों को ये इसको पढ़ाती हूँ मैं, ठीक है। स्वर, स्वर में आ, आ, ई, ई, उ, ऊ, रु, ए, आई, ओ, औ, अम, अह, ठीक है बच्चों। इसको आगे से पीछे में पढ़ाई की, अभी पीछे से आगे पढ़ेंगे, ठीक है। पीछे से आगे पढ़ेंगे। अह, अम, औ, ओ, आई, ए, रु, ऊ, उ, ई, ई, आ, आ, ठीक है। इसको आप लोग बोलना भी आना चाहिए और लिखना भी आना चाहिए, आगे से पीछे, पीछे से आगे, ठीक है। पीछे से आगे भी एक बार लिखना पड़ेगा, ठीक है। अभी व्यंजन जाएंगे, एक मिनट। स्वर में आ से अनार, आ से आम, ई से इमली, ई से ईख, ऊ से उल्लू, ऊ से ऊंट, रू से ऋषि, ए से एड़ी, आई से ऐनक, ओ से ओखली, औ से औरत, अम से अंकुर, अह, ठीक है बच्चों। सो फिर से एक बार बताऊंगी। आ से अनार, आ से आम, ई से इमली, ई से ईख, ऊ से उल्लू, ऊ से ऊंट, रू से ऋषि, ए से एड़ी, आई से ऐनक, ओ से ओखली, औ से औरत, अम से अंकुर, अह, ठीक है बच्चों, यह राइमिंग वर्ड है। ठीक है, ऐसे इसको आप लोग पढ़ना है और लिखना भी आना चाहिए। व्यंजन, व्यंजन में देखिए ख, ओके, ख, ख, ग, घ, ङ। ओके, फर्स्ट लाइन क्या लाइन है? पहला लाइन खा लाइन है। अभी मैं का लाइन बताओ, पहला लाइन बताओ, ऐसे बोलने से आप लोग जल्दी से बोलना है वो क्या लाइन है। First line, first line is का लाइन, ऐसे बोलना आना चाहिए। सेकेंड लाइन छा लाइन, छा लाइन, छा लाइन देखिए, छ, छ, ज, झ, ञ। ओके, सेकेंड लाइन में छ, छ, ज, झ, ञ। टा लाइन, ट, ट, ड, ढ, न। ट, ट, ड, ढ, न। ठीक है बच्चों, और चौदह लाइन में था, त, त, द, ध, न। ठीक है बच्चों, इसमें देखिए इधर यही है ना, इसको कैसे लिखना है आप लोग ज़रूर ऐसे ही नीचे ऐसा आधा गोल बनाना है। ठीक है, वो है ई। और ई कैसे लिखना है, ऐसे आधा गोल आना चाहिए, ऊपर सी जैसे आना चाहिए। यह जरूर यह गोल आना पड़ेगा। ठीक है बच्चों, अभी डा देखिए, कई लोग लिखते हैं ई को भी ऐसे और डा को भी ऐसे। डा दूसरा है, ई दूसरा है। ठीक है, इसलिए डा में आधा गोल नहीं आएगा, इधर गोल आना चाहिए। ठीक है बच्चों, यह नहीं डालने से वो डा आएगा, वो ई नहीं है। ठीक है, इसलिए डा और ई को अच्छे से देखकर लिखिएगा। और, और एक बार और एक अक्षर है डा और दा, देखिए दोनों एक ही जैसे दिखता है, पर डा में सिर्फ डा और दा। डा को मैं इधर लिख के दिखाती हूँ, नीचे नहीं आना चाहिए। इधर यह दा को देखिए, नीचे गोल आएगा। ठीक है, इसलिए ये दोनों को भी अच्छे से देखकर लिखना पड़ेगा। छोटा छोटा चेंजेस हो जाएगा, उसको अच्छे से देख के लिख, लिखना है। पढ़ने में यह दा को डा बोलने, बोल नहीं सकते हैं, इसलिए पढ़ने में भी अक्षर पढ़ने से आप लोग यह गलत नहीं आना चाहिए, अच्छे से पढ़िएगा। ठीक है बच्चों, फिर से एक बार मैं स्वर और व्यंजन को बताती हूँ, अच्छे से सुनिए। मुझे लिखने के लिए आज का गृह कार्य क्या क्या आया जाएगा। स्वर को एक बार लिखना है, आगे से पीछे लिखना है, और सेकेंड टाइम क्या करना है, पीछे से आगे लिखना है। ठीक है बच्चों, फर्स्ट टाइम आगे से पीछे, सेकेंड टाइम अह से आ लिखना है। ठीक है बच्चों, और का को दो बार सिर्फ लिखना बस। ओके, इधर से इधर, इसको पीछे से मत लिखना, आगे से शुरू। ओके, का को दो बार लिखिएगा, चा लाइन को दो बार लिखिएगा, टा लाइन दो बार लिखिएगा और ता लाइन को दो बार लिखना है। ठीक है बच्चों, इसलिए व्यंजन दो बार लिखना है, स्वर दो बार लिखना है। वो कैसे लिखना है, आगे से पीछे और उसके बाद सेकेंड टाइम पीछे से आगे लिखना है। ठीक है बच्चों, अच्छे से लिखिएगा। ओके, फिर से एक बार बताती हूँ मैं। स्वर आ, आ, इ, ई, उ, ऊ, रु, ए, आई, ओ, औ, अम, अह। अह, अम, औ, ओ, आई, ए, रु, ऊ, उ, ई, इ, आ, आ। ठीक है, अभी व्यंजन ख, ख, ग, घ, ङ, छ, छ, ज, झ, ञ, ट, ट, ड, ड, न, त, थ, द, ध, न। ठीक है बच्चों, इसको दो बार लिखिएगा। धन्यवाद बच्चों, अच्छा स्वस्थ रखिएगा।